दुनिया माया को भी अच्छी तरह से नहीं चाहती है। परमात्मा की खोज करना तो दूर, जिस मायावी दुनिया में हम रह रहे हैं, इस मायावी जगत का कारण रूप क्या है किसी को नहीं मालूम। पेड़ काली किन देखी नहीं, सब रहे छाया में उलझाए। हिन्दू समाज को तो जहाँ देखिए, कहीं शालिग्राम का टुकड़ा पत्थर का नदी में बहता हुआ मिल गया तो उसको शालिग्राम मानकर उसी को सिर झुकाने लगते हैं। घर के आगे ईंट से चबूतरा बना लेते हैं और कहते हैं कि यह हमारा घर का देवता है, उसी को मेवा मिष्ठान खिलाने लगते हैं। कहीं मजार देख ली, उस मजार में क्या होता है? हड्डी ही तो होती है, लेकिन उस मजार को भी पर भी सिर पटकने लगे, वृक्षों को सिर नमाने लगे, तालाबों की पूजा करने लगे, नदियों की पूजा करने लगे, लेकिन जिसने सारी सृष्टि को बनाया है उससे मुख मोड़ लिया। गीता कहती है, ईश्वरः सर्वभूतानां हृदय से तिष्ठति अर्जुन। परमात्मा हृदय मंदिर में बसता है। अभी आपने कीर्तन सुना था थोड़ी देर पहले, आवोजी वाला मारे घेर, आवोजी वाला मेरे आराध्य, मेरे प्राणेश, मेरे हृदय मंदिर में आइए। कितनी मधुर प्रार्थना है उस अक्षरातीत से कि आप मुझे रोते हुए छोड़ करके चले गए, आपके ज्ञान के प्रकाश से मैं जागृत तो हो गई हूँ, लेकिन आप मुझे दिखाई क्यों नहीं दे रहे हो? विरह में मेरी आत्मा आपको पुकार रही है कि मेरे सामने आओ, इसी क्षण आ जाओ। कितनी प्रेम भरी ये प्रार्थना विनती अक्षरातीत के चरणों में की गई है, आवोजी वाला मारे घेर। लेकिन दुनिया उस अक्षरातीत को प्रियतम नहीं मानती। दुनिया किसको प्रियतम मानती है? पत्थरों को। एक कारीगर पत्थरों को तराशता है, महापुरुषों की मूर्तियाँ बना देता है। एक कर्मकांडी व्यक्ति झूठे मंत्र उच्चारण करता है कि प्राणा इत यह आगच्छन्त, प्राण इस मंदिर, इस मूर्ति में प्रवेश करें, और उसको नाम रख दिया जाता है प्राण प्रतिष्ठा। जिस मंत्र के बोलने से मूर्ति में प्राण चले जाते हैं, तो उसी मंत्र को बोलकर मरे हुए व्यक्ति को जिंदा क्यों नहीं कर लिया जाता? लेकिन सारा हिन्दू समाज पत्थर को, पत्थर में प्राण भरता है, मनुष्य सोचता है कि परमात्मा, तुमने मुझे क्या बनाया? देखो, मैं तुमको बनाऊँगा। तुम मुझे क्या ज़िंदा रखोगे? मैं तुम्हारे अंदर प्राण भरूँगा। तुम मुझे क्या खिलाओगे? मैं तुमको खिलाने बैठूँगा। तुम्हारा बनाया हुआ मैं तो चारों तरफ़ घूम सकता हूँ, लेकिन तुमको किसी कमरे में बंद कर दूँगा, मेरी इच्छा के बिना ताला खोले तुम बाहर भी नहीं निकल सकते। ये मनुष्य तो उपहास ही तो उड़ा रहा है किसी न किसी रूप में। और अपने को हिंदू कहने वाले हम लोग ये गलती कर रहे हैं। हमने वेदों को नहीं देखा, उपनिषदों को नहीं देखा, दर्शन शास्त्रों को नहीं देखा, हमने गीता को नहीं देखा। हमने मनमानी कल्पनाओं के आधार पर तरह तरह के मतपंथ गढ़ लिए। सर्वशक्तिमान परमात्मा को कमरों में बंद कर दिया, ज्ञान के ताले सारे बंद कर दिए कि हृदय में ज्ञान का प्रकाश न हो, हमारा विवेक जागृत न हो। इस अंधकार से निकालने के लिए अक्षरातीत की ब्रह्मवाणी आई है। वाणी पुकार करके कह रही है कि परमधाम की आत्माओं, तुम्हें जागृत होना है। और ये जागनी लीला कब चलेगी? जब विजयाभिनन्द बुद्ध निष्कलंक स्वरूप का प्रकटन होगा। उस स्वरूप में क्या होगा? अक्षरातीत के ज्ञान की शक्ति रहेगी, जिसको कतेब की भाषा में असराफिल कहा गया है। तो हिंदू धर्म ग्रंथ में जिसको जागृत बुद्धि कहा जाता है। परब्रह्म की आवेश शक्ति होगी। आवेश जहाँ विराजमान होता है, वो अक्षरातीत का स्वरूप होता है। परब्रह्म की ह्लादिनी शक्ति श्यामा जी होगी और उनके आदेश की शक्ति होगी, जिसको जोश की शक्ति कहते हैं। जागृत बुद्धि की शक्ति, आदेश की शक्ति आवेश के रूप में होगी, जोश की शक्ति होगी, जिसके द्वारा सारे कार्य संपादित होते हैं। परब्रह्म की ह्लादिनी शक्ति भी होगी और स्वयं अक्षर ब्रह्म, परब्रह्म के सतंग सतंग, आनंदंग और चिदघन शक्ति आवेश रूप से ज्ञान की शक्ति और जोश की शक्ति, इन पाँचों शक्तियों के साथ वह तन लीला करेगा। इसलिए उस तन में किसी तरह की अपूर्णता नहीं रह जाएगी, क्योंकि उस स्वरूप में कौन होगा? स्वयं अक्षर, स्वयं अक्षरातीत अक्षरातीत की ह्लादिनी शक्ति और अक्षर ब्रह्म के ज्ञान की शक्ति और जोश की शक्ति, पर ब्रह्म की भी निज बुद्धि का प्रकाश होगा। ऐसा स्वरूप आज दिन तक इस सृष्टि में न आया था, न कभी आने वाला है।